हाजी सर, तो हमारा चैप्टर चल रहा था इंफ्रास्ट्रक्चर जिसके अंदर सबसे पहले हमने पढ़ा था कि इंफ्रास्ट्रक्चर दो तरह का होता है, एक तरफ एकोनॉमिक और दूफ तरफ क्या था? सोशल, इसके ठीक बाद हमने स्टार्ट कर दिया था, इसके ठीक बाद हमने स्टार्ट कर दिया था, पेज नमबर टू में जो दिया हुआ है, क्या? इनर्जी, फिर एनर्जी में हमने पढ़ा था, सोर्स ओफ एनर्जी, जो दो तरह की थी, कन्वेंशनल और नॉन, कन्वेंशनल, इन दौनों के फिर क्या था, मेन सोर्सिस क्या है, और कन्वेंशनल को दो पार्ट से बाटा गया था, कॉमर्शल और नॉन, कॉमर्शल, कॉमर कमर्शल एनरजी का कंजम्शन किस तरह से कहां से कम हुआ था अब ट्रास्पोर्टेशन से कम हुआ था और बाकी जगों पर क्या हो गया था बढ़ गया था इसके बाद हम पढ़कर आये थे अब इलेक्ट्रिसिटी एंड पावर पढ़ लिया था हमने जिसके अंदर पढ़ ल हेल्थ हेल्थ में पढ़कर रहे थे प्राइमरी हेल्थ केर सेकेंडरी और क्या टर्शरी हेल्थ केर यहां तक हम पढ़ चुके थे और इसके आगे का टॉपिक हमें करना है शुरू का भी हाँ पकड़ते ना उसको तो हम आते हैं स्टेट ऑफ हेल्थ आफ्टर तो सबसे पहले हम आते हैं हम कहां चल रहे हैं हेल्थ में हेल्थ में एक है इंडिकेटर ऑफ हेल्थ स्टेटस यह कौन-कौन से इंडिकेटर से बताते हैं हेल्थ के बारे में पैला है डेथ रेट अब आजादी के बाद से अब तक अब तक अबिस्ली डेथ रेट क्या हुआ है कम फॉल इन डेथ रेट डेट डेटा के अकौर्डिंगली 5051 में 27.4 पर संपर थाउजंड मर जाते थे जिसमें अब कितने रह गया है वो सिर्फ 7 अब इसकी पीछी रीज इंफेंट मॉट्रिलिटी रेट वाट इस इंफेंट वो बच्चे जो एक साल तक के एज के होते हैं डेथ ऑफ इंफेंट अप टू वन येर ऑफ एज एक साल तक के बच्चे जो बिकॉज ओफ बहुत साज प्राब्लम हो सकती है अगें 1950-51 में 146 मरते थे आउट ओफ थाउजंड और फिर 2015-16 में 34 मरते हैं तो ये भी क्या है डिक्लाइन हुआ अजी तो पहले आपने क्या मुला डेफ रेट ये किसी थी? मैचोड लोगों की? बड़े लोगों की? और ये क्या था? इंफेंट ऑर बच्चों की अब जब लोगों की हाँ डेथ रेट कम हो रही है बच्चों की और बड़ों की तो ऐसे में उनकी लाइफ जीने की एक्सपेक्टेंसी क्या होगी राइस तो 1950-51 के डेटा के एकॉर्डिंगली अब लोग 67 यह तक मेल जीते हैं और 70 यह तक फीमेल जीती है आथ और गहां अब यहां सबना डेटा की पॉइंट की बात करें तो प्रेविऑस डेटा तो बल्कुल इंपोर्टन नहीं है पचास कैशावर में क्या था लिए compare करेंगे तो यह बताएंगे कि increase हुआ या नहीं तो current data तो चाहिए लेकिन previous data important नहीं है लेकिन तुम्हारे लिए important क्या है पहले तो बताओ कि fall and death rate फिर क्या हो गया infant mortality rate भी गिरी जिसके ऐसे life की expectancy बढ़गी और जो पहले communicable diseases थी वो आप control हो चुकी है जैसे कि smallpox अब पाया ही नहीं जाता 1977 में पूरी तरह से ही खतम हो चुका था malaria 1958 में 6.5 million को वा करता था जो घटके 10.5 10.7 इसे कम ही होना चाहिए 10.7 कैसे करता है फिर चलो देख लेंगे data आज ये लाखों में होका सही कह रहे हो ऐसे होना चाहिए कुछ कोशन वाक ऐसे ही AIDS इंक्रीज की गई सरकार की तरफ से awareness और 4000 blood testing centers set up किये गए दोया साथ तक जिससे कि अब awareness होने की वैसे ये बीमारी भी पहले से क्या है कम होती है क्या बोल रहे हैं ये क्या थे communicable diseases थी था क्या ये indicators of health status health को लेकर ये चार पॉइंट हैं जो बताते हैं कि हमारे आपर हमारे देश में health sector इंप्रूव हुआ या नहीं पहला क्या था भई जवान मरें कम बरते हैं बच्चे कम बरते हैं लोग ज़्यादा जीते हैं और last कमनी केबल डिजीज भी क्या हो चुकी हैं अब कम हो चुकी है हाँ अब हम आते हैं इंडियन सिस्टम ओफ मेडिसिन ये इंडियन सिस्टम ओफ मेडिसिन क्या है हमारे देश में doctors यानी ब्रौजयदा यज हैं इस सब से क्या होता है कई डिजीज होती है जो इंसे कंट्रोल किया आती है Now, 3167 IMS, IMS का मदलब Indian System of Medicine, यानि इतने होस्पीटल हैं, इन सभी के, और 26,000 डिस्पेंसरी हैं, और 7,000,000 रिजिस्टर्ड डॉक्टर्स हैं, जो इसके अंदर काम कर रहे हैं, And these medicines are safe, effective and inexpensive, बहुत सस्की आती हैं, effective होती है, ऐसा कहा जाता है कि, Like Allopathy, जो tablet सब खाते हैं, वो जल्दी असर करती हैं, लेकि negative impact भो डालती है, और महंगी भी आती है, और यहां तो, क्या करते हैं, बहुत सस्ती दवाईया होती है, यह, inexpensive होती है, effective होती है, और safe भी होती है, इसके side effect नहीं होते हैं, अजी, next, urban, rural, या poor, rich divide, यहां पर यह बोला गया है, कि मैं जो को समझते हैं, अमीरों के लिए तो private hospital हैं, यहां किसकी बात कर रहे हैं, किसके पास facilities नहीं है, गरीबों के पास, तो यह सारी की सारी बात हो रही है, गरीबों की, और वो भी कौन से गरीब, तो especially बात की आ रही और रूरल area's की, ह zou जो कि अधितो बोलत नहीं, तो हम सिर्फ ealth को लेके बात कर रहे हैं, अमीरी गरीबी के बीच में, health को लेकर आ रहे हैं, तो हम बोल रूरल नहीं अंधु के लोगों के पास, जाधा health care facilities, नहीं है, अब लिग तो नग है, यहां- जांओ, तो ने लिएश के पास नहीं थे इसको हम क्या बोल रहे हैं do not have easy access to health care facilities 70% population रहती है कहां पर गाउं में जिसमें से half one-fifth sorry one-fifth hospitals है किसके 70% population रहती है गाउं में but only one-fifth hospital कहां पर है गाउं में जिसके अंदर private sector वाले भीव मिला के बता रहे हैं अब समझे लेते क्या पॉइंट है total population कितनी रती गाउं में 70% और टोटल hospitals है उनमें से कितने hospitals हैं गाउं में one-fifth उसमें भी private sector भी यह साप में private sector को मिला कर हां जी और half जितनी total dispensaries हैं उनमें से half of the number of dispensary कहां पर हैं गाउं में यह सब गाउं की बात लिखे गी हैं आपर 30% out of 6.3 lakh bed in government hospital total bet कितने 6.3 lakh जिसमें से गाउं में कितने 30% गाउं में हैं और जो अभी हम पढ़कर रहते physical primary health care centers do not even x-ray machine या blood testing facilities नहीं है क्यों नहीं है क्यों कि इसमें ती secondary health care center में थी तो वो यह तो कह रहा है वो कह रहा है तभी तो गाउंवालों को facility नहीं मिल पारी कि इनके एक पार तक प्रदाय मिल नहीं है तो डुम प stellम भी नहीं है तो भू पर इंज है कि शयरह में तो हमें तो जो जों पस तुम प्याइसजी से यहां पर रशेरा क्या सब्सक्तिब्सों नहीं या फी यहां बूलाइ piece स तो चुटे लेवल चुटे लेवल पर तो चुटे पर पूरा पना के रखा है प्रैमरी भी सेकेंडरी भी बुखार है यहां दिखाओ बुखार ज्यादा बुरा हो गया तो उसे रेफर करो रूरल में तो डॉक्टर्स प्रेफर टू वर्क इन अर्बन एरिया इसलिए वह गाउं में जाते नहीं है क्योंकि गरीब ज़्यादा बीमार रहता है और इंकम भी कम होती है वाइल रिच स्पेंड अल्ली टू परसेंट कोई पैसा बहुत होता है उसका बहुत कम पैसा वो खर्च करते हैं इसके उपर यह सारी सारी क्या थी हाओं यह कमियत उन बता रही थी कि गाउं में मेडिकल में फेसिलिडी नहीं है आ देमिंद की नहीं हमेंदकर तो में और वोमेंज हेल थ को लेकर वोमें कॉंस्टिटीट्ट है अब आउट हाफ आफ टोटल पॉपॉलेशन नहीं टोटल पॉपॉलेशन में 50% क्या मान जाती है 50% क्या है विमें से कितनी 50% चाइल्ड सेक्स रेशो जो कि कि दो हजार एक में था कितना 927 जो कि अब कितना हो चुका है 914 तो हमने क्या देखा कंपेरिटिवली चाइल्ड सेक्स रेशो क्या है कम हुआ है ड्यूटू ने कम कैसे हो गया लेकिन यह है नहीं ऐसा नहीं अब तो खेर लोग अवेर्ड हो रहे हैं पहले ही कंपेर में कम पर ताउजन एक हैर में कुडिया कम होगी ड्यूटू नहीं यह तो बढ़ना चीए या दो हजार एक में टू ताउन एलेवन में नौसो ठीक है यह तो हो यह तो इसलिए हो गया होगा ना क्योंकि आजकर लोग एजुकेड़ हो गये तो ऐसे भी बच्चा एक ही परिवार में एक ही बच्चा कर रहे है तो उसमें भी मेभी देखिए डिटा चेक कर लेंगे एक ब बेट्वीन पंद्रा से कितने फचास साल की एज में उन्हें क्या हो जाता है और निविया हो जाता है और नॉट्रिशनल अनीमिया इसे कहते हैं पीलिया पीलिया ज्रैं धिस जोएंदेस जोइन डैस कॉंस लेडीज के अंदर आइरन डेफिसेंसी बहुत जादा हो रहती है एक और चीज तुम्हें अगिशा जिस बाइब ना पता हो था हमारे धूप जरूरी है के धूप अगर धूप ना मिले तो हमारी बॉड़ी में अरे इतना है दूर तक मज़ जाओ अगर धूप ना मिले तो त अगर तुम सुनो तुम बात यह मत करो कि ट्राइश सिटी के लोग कैसे हैं ट्राइश की लेडीज की बात हो रहे हैं तो बहुत ज़्यादा तो बैकवर्ड एडिया है ना जहां पर लोग रहते हैं हां और एक और चीज जाना ता लेडीज बच्चे को पैदा करते टाइम एक्सपार हो जाती है रीजन हां बहुत तो क्या बोल रहे हैं कि आजकल जो अबोश्यन की फैसिलिटीज हैं अबश्यन आर मेजर कॉज आफ मैटरनल मॉटिलिटी जब वो बच्चे पैदा कर रहे है बच्चे को प्रॉपर एनेमिय था तो वो उस डूरेशन में बच्चे को तो खत्रा होता है वह जिंदा नहीं रहती है देफिसेंसी और दूफरा क्या बोल रहे हैं कि आवोश्यन करवाने जब लोग जाते हैं तो वहां पर भी कई बर क्या होता है लेट आवोश्यन के चकर में बच्चे को तो खत्रा होता है मां को भी खत्रा क्या जीज आई वह ओवर ग्लीडिंग या फिर कुछ मिस्करेज हो जाता है ना मतलब कुछ गल्ती हो जाती डॉक्टर से जब एक टाइम के बाद वोश्यन होना मुश्किल हो जाता है ऐसे में तब ही वह कोई करवा रहा ह इसको एफिशेंट बनाओ और हैल्थ और हाईजीन को लेके अवेरेस फैलाओ जैसे के हमारे अक्षे गुमार आते है जिए आट के साथ आते है नैप्कीन तेरे पास दस रुपए है मरने के लिए है और भाबी की हाईजीन के लिए निये तेरे पास पैसा है बच्चा भाद ने कंश़र को बच्चा अवोशन का बतलब है कि बच्चों बाळण यह ना वोच्छा ओळा है यह अरे सुदो पहले कई बार कि होता है बद्द की भी कृटिकल केंडिशन चिए ना थि आ तभी तो अब तो यह अच्छे शेरों की बात हो रही है यह वहां पर ही बात हो रही है जहां पर गरीब लोग है जहां पर आफोर्ड नी कर पारे है वही लोग दिखकेत आ रही है कि अब नीड टू क्रिएट इफेक्टिवनेस अगें क्या प्रैमरी हल्थ केर फ़र बेक्टर कॉलिटी ऑफ लाइफ हम क्या बोल रहे हैं कि इन्होंने एक शी बोली प्रैमरी सेकेंडरी प्रैमरी की में प्रॉबलम है सबसे आदा अब वहापर क्या है गाव में क्या वैक्व ने निए डूरिये और जैसे ही उसको अनीमिया हो गया आयरन की कमिंडिय की कमी हो गई वह लापरवाही में चली जिसकी ऐसे क्या हुआ वाम चला कि बच्चा भी गया और मदर भी हुआ इसके लिए क्या बुला कि प्रैमरी हल्थ के सेंटर में चीज़ें फैसलिटी इसको बढ़ाओ और उसको एफिशेंट बनाओ और हाईजीन के बारे में लोगों को जानकारियां दो अब तो अब तुम ध्यान देना यह चारों पॉइंट यह चारों पॉइंट पड़े हैं ठीक है इसमें विमन्स हेल्थ इंपोर्टेंट है इनमें इनको तो सुन तो लो कंक्लू कास नहीं है फिर स्नी बताया की गयों में होस्पिटेब्च इन सब क्या है इनके व्हों प्राइज बचने की जो है है वह kural अर neue अरृज्ज बिर ता इन सभीं की वहशुझ ऎल्ट की अ उतिंग्रेड होती है और अनके बचने की चांसेंट बिक्स हो यह नेकर Cr Trails चैलेंज तुचैलेंजिस इन हेल्थ cynks कर्गंच जब इ मिलेंस की होगा तो चैलेंजिस इन इन्फ्र इंफरॉंट ​ यानि देफिसेंसी प्रोब्लम्स की बात कर रहे है पॉइंट नुबर बन अनिक्वल दिस्टिबूशन अफेल्ट केर फैसिलिटी हाँ एकदम 70% पॉपुलेशन लिवस इन रूर्या और 20% होस्पितल और 50% इस्पेंसरी लोकेट इन रूर्या इस्प्रेड आफ कमनी के यह भी चीज़ हो गई कि अर्जेंट रिक्वार्यमेंट तो इडेंटिफाई समय पर इडेंटिफाई करें प्रेवेंट करें और मेक अवेइनस फैलाए डिजीज कहों सी लाइक एट्स, एचाईवी या SARS, इसके फुल फॉर्म जुरू देख लेना एक बार, AIDS क्या है Acquired Immunodeficiency Syndrome HYV क्या है Human Immunodeficiency Virus HIV Virus की वैसी क्या होता है AIDS SARS, Saviour Accu ऐसी Third Point Prevatization of Healthcare Prevatization की वैसे इसकी Mentorians पर खर्चा बहुत होता है Private Sector में इसकी ऐसे यह लोग खाई चार्ज लेते हैं और गरीब लोग उसे अफोर्ड़ी कर पाते हैं Private Sector plays a major role in medical education and training, medical technology, sale of pharmaceutical, etc Private Sector is very expensive which is beyond the major part of the बस अब लोगों की बसकी बात नहीं है कि वो प्राइवेट में फोर्टेज और हर जगे जाके अपने इंप्रॉपर सैनिटेशन फैसिलिटी यहनी सैनिटेशन की फैसिलिटी हमारे अच्छी नहीं है 30% of the houses in urban areas do not have toilet facility फिर से तुम यह हम यह बात नहीं करेंगे कि हम यह नहीं बोलेंगे कि urban का मतलब सिर हमारा tri city है हम बात करेंगे urban में ऐसे भॉष है राते हैं प्रॉपर सैनिटेशन फैसिलिटी हम क्या बोलेंगे शेयरों में 30% लोगों की पास नहीं है और गाहों में दसनाटेशन मिनम सैनिटेशन इनकी पास भी नहीं है प्रॉपर मेंटेनेस ऑफ हेल्थ के सेंटर्स जो प्रैमरी सेकंडरी या वो है उनको प्रॉपर डूपर डूप फंड विद गौवर्मेंट सेक्टर प्राविट सेक्टर हैस यूस फंड बट कॉस्ट अफ मेंटेनेस इस हाय अब बट कोशन एसा है कि इस प्राविट तो गौवर्मेंट तो पैसा लेकर वैठी है बजट में कौन खा गया निता बिजनस्मेन पैसा हम लोगों की घरों भी पहुंचा है इसलिए बट किया है जब रिसेशन आता है तो पेसा पास रहे लोगों की पास पैसा पहुंचा जाता है अफल्च नहीं करता है आप देपास store कर लेते wouldn'tION I लिकेज कहते हैं उसे तो वो प्राइवेट वाइवेट शान पैठ रहते हैं अगर से बड़ी बड़ी नीरव मोदी और इसा भाग गये वहां चाकर भी अच्छी लैविश लैविश ही रहे हैं लेगी पैसना उनने वापस नहीं किया वन्होंने बुला हम पैसना निहीं पा र तो यह क्या था यह था मारा क्या प्रॉब्लम से हेल्थ के अंदर पहला क्या था अनिकोल डिस्ट्रिबूशन ऑफ हेल्थ केर गाउं में प्रॉपर फैसिलिटी नहीं थी शेरों के कंपेर में दूफरा कम्मिकेबल डिजीज बहुत तहीं से फैल रही है उसका अवेनेस पहुंचाने ज़रूरी है नहीं पहुंच पा रही है प्रैविटेशन से लोग मेडिकल फैसिलिटी अवेल नहीं कर पाते हैं इंप्रोपर साइटेशन फैसिलिटी नहीं है जिसकी वह से मख्षी मच्छर और कई तरीगी वीमारिया और पूर मेंट्रिनेस ओफ हेल्थ केर सेंटर्स नहीं है मेजर्स तू सॉल्ट डेफिसेंशी in the health infrastructure आओ भी जर पूर मेंटरेंस था बोल रहे हो डीसेंटरलाइज कर दो क्या कर दो डीसेंटरलाइज हेल्थ सर्विसे शुड बी प्रॉपर ली अलोकेटिट इन दा इरियास मतलब प्रॉपर तरीके से हर जगे पर पहुंचाओ सब्सक bows Moscow सरकार की जो प्रेम हैं यहां न जो की मैंटेन ही ओ पारहे हैं तो हम बोले मंटेन भी करना है neu यहां टो में करना है पार किम्त करना में जाब नहींकित सब लोग आखोमन आते हैं तो ऐसे ही जगे जगे पर होने चाहिए इस था है के बड़े बड़े होस्पिटल यसे तुम्हें सुनों को ट्रोमा सेंटर होते हैं ट्रोमा इसकल मतलब पीजाए की तरह बड़ी फैसिलिटीज है जो की मतलब हैसे वो आई थिंक अंबाला में भी ह है ट्रोमा सेंटर फिर करणाल में भी होगा और हर बड़ेश मतलब इसी लेवल का हॉस्पिटल होता है लेकिन हर जगे कर दिया गया है तो यहां पर दो पॉंट जोड़ दिए मैंने पूर मेंटरिस ऑफ हेल्थ केर सेंटर से पहले तो उसको एफेक्टिवनेस लेकर आओ मत इन तो सरकारी हेल्थ केर सेंटर सीबात हो रही है उपर तो प्राइविट नर्सिंग होब कर रहे हैं उसके तह मेंगय हो गए प्राइवित पाल्य पाईक्ट अच्छी तरह तेयस ज्यार मैनेजड है और प्राइवट तो ऑले हुग थे स्ट्रियल आइज हाई है वो तो इं हां वो कहा रहा है कि सरकारी मेंटेन नहीं हो पाते हैं क्योंकि कॉफ ज्यादा है सरकार के पाइस नहीं हो पा रही है दो पॉंट जोड़ दिया इस वात ठीक है नेक्स्ट क्रियेटिंग अवेरनेस अवेरनेस तेला हूं क्या बोल रहे हूं नहीं इस प्रेट आफ कम्मिकेशन डिजीज तो यह थी नहीं फैल रही बीवारिया थू न्यूजपेपर रेडियो टेलिविजन रोल आइटी सेक्टर कांट बी निगलेक्टिड यानि कि जादा जाए लोगों को उन बीमारी कुबारें बताओ जिसे की ल सब्सक्राइब करना है यह था यह सारी प्रॉब्लम ती गाओं को लेकर इसको लेकर हम यहां पर आगए कि अर्बन रुर्ल डिवाइट को भी से करना है Easy Assess of Healthcare Facilities यह किसकी वोगों की सरकार किया प्राइबट की गॉवर्मेंट को प्राइबट को कुछ कहीं सकते है तो Easy Assess Healthcare Facilities का बतलब वही कह सकते एक तर से कि लोगों तक पहुंचाओ Medical Facilities को जैसे कि वह था नहीं था पोलियो ड्रॉप्स तो पोलियो ड्रॉप्स घर घर जाके पला जाती थी ऐसे increase in investment investment should be increased so that more healthcare institutions can be opened यहाँ पर किसके investment की बात कर रहा है government का investment बढ़ाना पड़ेगा इविर इतने ही नहीं government भी पढ़ाए private sector भी आए और FII भी आए FDI भी आए विदेशी भी आए ultimately जितनी जादा लोग आएंगे competition बढ़ेगा तो उतना ही सस्ता हुए दा हाँ भी अभी तक हम बात कर रहे थे अभी तक हम बात कर रहे थे electricity की अभी तक हम बात कर रहे थे health की अब हम बात कर रहे हैं सबकी infrastructure का फाइदा point number one development को promote करता है direct relation between the infrastructure and development it increases productivity and quality of life इस तरह लोग बड़े शेर पे रहा चाते हैं को आपका infrastructure अच्छा होता है इसलिए उनको अच्छी better quality of life विलती है develops agriculture develops agriculture for speedy and large scale transportation of agriculture inputs like seeds, pesticides and fertilizers गाव तक time पर पहुँच पाएंगे किसके तुरू railways, roadways, shipping के तुरू and साथ पे जोद पड़े की इसकी insurance और banking की यह सारी facilities यह सब क्या inputs तो है these all are called inputs यानि क्या बोल रहें infrastructure का फाइदा agriculture भी develop होता है एक तफ तो क्या बोले थे development होता है देश का यहाँ पर जब ने यहाँ पर development की बात की तो यहाँ पर दो चीजों की बात की गई है production को बढ़ाना है और quality of life यहाँ पर agriculture अग्रीकल्चर में रेलवेज, roadways, insurance, banking, बात की बात की दिया ultimate तो goods सुरो किस-किस की बात की बात की गई है तेसिलिटेट्स, smooth functioning of economy economy को smooth चलाने के लिए it increases the productivity production बढ़ेगा in primary sector भी, secondary भी और tertiary भी हर जगे बढ़ेगा economy smooth functioning भी लोगों को नौकरी मिलेगी और fast growth होईगी it enhance quality of life जो उपर पढ़ कर रहे थे क्या था quality of life के अंदर inadequate infrastructure can have multiple adverse effect on health क्यों क्यों क्योंकि proper अगर facilities नहीं मिलेगी infrastructure की तो problem हो सकती है मच्छ काट लेंगे डेंग्यो हो जाएगा improvement in water and sanitation facilities को improve करना है और waterborne disease को तो नोटिस किया होगा आज का सब लोग आरो का पानी पीते है क्यों क्यों को पानी में कभी कुछ ज्यादा होता है अगर कुछ कब होता है इसलिए ऐसे में क्या है proper sanitation के थूँ जहां तो हो सके क्या बीमारियों को कम करने की कोशिश की जाए expand market size क्या बोल रहा है creating new market infrastructure को क्या कर रहा है नए market लेकर आओ through transport, communication यानि कि आपने जो produce किया है वो दुनिया भर में जाके बेचो through infrastructure नए market expand करो infrastructure की वज़े से it promote capital formation and investment as output increases जैसे production बढ़ेगा generation of income also increases production बढ़ेगा तो income बढ़ेगी saving बढ़ेगी investment होएगा it promotes large scale production and increased foreign direct investment विदेशियों को भी बुला रहे है कि आओ हमारे देश में पैसा अ फेसिलिट आउट्सोर्सिंग हमारे आपर infrastructure अच्छा इसलिए global destination हम बने हुए BPO के लिए call centers के लिए क्योंकि उसके लिए क्या चाहिए बिजली चाहिए कि जैसे सब्सक्राइब करवाना है उसे कहते हैं उसे कहते हैं जो इसने बुला आउट्सोर्सें ने सुन तो लो ना अभी आउट्सोर्सें दो चीजों की होती है एक तो बिजनस की प्रॉसेस की बिजनस की प्रॉसेस की एक मशीन है इस मशीन में आलू गया और निकल कर आया क्या वनके चिप्स छोड़ देते हैं एक मुर्गा था जो पैदा हुआ फिर वो पूरी प्रॉसेस से के एफसी से गया और अल्टिमेटली किसी आद्मी ने खाया अब ध्यान जाता है इस पूरी प्रॉसेस में क्या हुएगा मुर्गे कौन पालेगा तुम्हें अलगता है कियए सी मुर्गे पालेगा नहीं जो मुर्गे पालने में एक्सपर्ट है उससे बोलेगा तो अच्छे मुर्गे पाल के दे जो काटने में एक्सपर्ट होगा उस यह नोलेज होगी ना कि मेरा इन्फोर्मेशन देना इन्फोर्मेशन को बोलते है नोलेज प्रोसेसिंग तो वह BPU है वह BPU हमारे आपर KPU चलता है कैसे हमारे आपर हमारे आपर बड़ी जो वर्ल्ड की चार बेस्ट कंपनीज है यह सब सुनों के बड़ी कंपनी जो है चोचार बड़ी बड़ी कंपनी है यह सब के पी होसे हमारे आपर हमारे आपर आके सर्विस प्रोवाइडर है यह क्र वाइन जी एक है अन्राइस्ट का सब फैनिस फिल्ड के है यह बहुत बड़ी रिसर्च कंप्रीज रही है में नो आपकाके सकतमान का अस् Maori लुप सबसे बड़े चार काम गौनिया आध। एप से इत्से इंटर मौटपकेंडेंस गयां लेक्टेज लिंके इं प्रोडक्षेन थो ऑले तो एकणामिक अफ्रस्तिक्क्टिर अच्छा वे음 गा तो शोचल इंफ्रस्टुक्ट्च्र अच लोग skill होएगे social infrastructure लोग पढ़े लिखे होएगे skill होएगे जाना प्रोडेक्शिन करेंगे कम से कम टाइम में स्टेट ऑफ infrastructure in India अब infrastructure के बारे में देखते हैं पुराने जमाने में traditionally government responsible होती दी किस चीज के लिए infrastructure को develop करने के लिए लेकिन आज कल private सेक्टर बाइट सेल्फ, खुद भी करता है और सरकार के साथ मिलके भी करता है, जैसे कि तो पता होगा दिल्ली से लेके आगरा तक की रुड बनी है, और इवे लखनों तक की रुड बनी है, ताज एक्स्प्रेस बेसे कहते हैं, वो जेपी, जेपी और सरकार ने मिलके बनाया है अगें अगें जो भी हम बात करने जा रहे है वो किसकी बात करने जा रहे है रूरल एरियास की दो हजार एक में विमेंस इस्टिल यूजिंग बायो फ्यूल यानि फसल जो बचती है उसको जलाके या फिर गोबर यानि कोई कावडंग जो होता है है फ्यूल वुड लकडी जलाकर क्या करते हैं खाना बनाते हैं हाब ही 90% हाउसोल्ड यूज बायो फ्यूल 90% कहां के बाद हो नहीं है यह गाउं में और इसको लेने के लिए वो दूर-दूर जाते हैं और लेकर आते हैं फ्यूल वाटर एंड बेसिक नीट को पूरा करने के लिए गाउं वालों को दूर-दूर जाना पड़ता है 56% have an electricity connection 56% electricity है गाउं में and 43% of them still use अभी भी गाउं में क्या यूज के जा रहा है kerosene and water supply is limited सस्ता पड़ता है तुम्हे स्टोब देखे नहीं स्टोब जलाते है भार रुचाय बनाने वाले kerosene से तो करते है अब तो बाते हैं अब तो बाते हैं अब तो प्राने जमाने में स्टोब्स इसको जो kerosene चलते थे बाहर चया बनाता ने जो वो सब kerosene से बनाते है अब तेल टंकी के अंदर तेल डलता है वो जलता है जलता है तो अड़िए जहां पर गैस सलेंडर है ना उसके चोटे बटे थे करो सीन के सलेंडर थे चोटे करो सीन के 43 पहां वाटर सप्लाइज लिमिटेड एंड 24 परसेंट एवलेबिलिटी ऑफ टैब वाटर या नहीं होते हैं 76 परसेंट ऑफ यूज ओपन सोर्सेज कहां से लेके आते थे पानी अभी यह कौंसे टैंक बोल रहे है जो अपने घर में एक बना लिया टैंक साग मौट चलाओ पहां मेंघा डंध और मौट परसेंट सेंटेशन फेसालिटी सकां पर है अभिवे हैं और इस तोम क्या बताना चाहरे हैं हम यहां बताना चाहरें स्टेट ऑफ इंफ्रस्ट्रक्ट्छर इं agreeing हम गां की बात जादा कर रहे हैं में यफेज में से पर संब्सक्राइबर पर साॉट्बाइल ए 24 तौर्स सेयसंट में हमारे था घर के निने इंडेटीक रिगेजिए को थे सिंडेयकीस पर्सेंट निका और ह। 3 के पास है वा मोपाइल, पावर जनरेशन इतना मेगावाट होता था, किलो वाट जो कहते हैं, ऐसे ही वहाँ पर इतना था, तो हमने क्या देखा, आप देखने देरा, कोई भी चीज दिखाई दिरी है, जहाँ पर इंडिया जादा हो, नहीं, हर जगे चाइन अगे है, तो आ यहाँ पर अदर कंट्री का डेटा मेने लिया नहीं है, कोई ज़रूर नहीं है, सिर्थ तुम्हें चाइन से कंपे करना है, सेकिंड, वाटर, वाटर एंड सैनिटेशन इखटे कर दियागा है, नेक्स पॉंट में है, वाटर एंड सैनिटेशन भी, आभी, इंप्रूव वा अदर कंट्री के अंदर क्या होता है, यह यह जो यानि आझ धेकें अग्री कंट्री के अंदर क्या होता है, यह जो जो यह जो दिया यह पी एगरिकिलचर बर्य। rowsending । घरा जोड़ दिया है एगरी कल्चर क्या बोल रहे हैं जो रिच कंट्रीज उनको पावर और क्या ट्रांस्पोर्टेशन तर टैली कम्टिशन जिसमें इंटरनेट भी आगया मोबाइल भी आगया अब तो हम बोलेंगे क्यों इनको ट्रांस्पोर्टेशन की उतनी ही है है वो भी हैले कि वो अलजी डेवल्टेर इनके हाप़ पर पहले से ही ऐसी इंड़स्ट्रियल प्रोग्रेस के लिए क्या चाहिए बिजली चाहिए पावर से कहते हैं पावर जनरेशन चाहिए ट्रांस्पोर्टेशन भी चाहिए पुर्मोर्त इंटरिपैंडड़न साथ है क्या बोल रहा है ये? Economic और Social Infrastructure. या दौनों आपस में Interlinked है? अगर Economic Infrastructure बढ़े का, तो लोग जादा कमाएंगे. लोग जादा कमाएंगे तो अपनी infrastructure की फेसीलिटी को, बतलों पाध़ी लिखाई पर भी पैसा करेंगे, करेंगे जिसे कि वो सब क्या होगा इंप्रूव तो वो क्या बोला इंटर लिंक होता है ये दोनों सोचल और इंटर लिंक होते हैं अब इस चैप्टर के अंदर पैस तो बहुत कुछ फैल चुका है इसके अंदर ना बहुत कुछ इसके अंदर लेकिन जितना भी हमने आज किय में किया है सुनलो पढले जहते हमने आज किया है इसको भी हम इंपॉरτεंट ना मानते हु़िए सरी सबज़रें इस चैप्टर का structure क्या है इस चैप्टर में क्या है इंफ्रस्ट्रक्टर ड़्फर करी श्टार्टिंग में आया चैप्टर दो बढढ गिया Ignawik और? Social. Importance or state? भूल सब आप्हे देखेंगे. इसके उन्दर, इंपोर्टें इसके इन्टेंख में काई पैली energy, Economic में energy आई और social में, health. Economy, надदर कैंख किया गिए? digitalته, इनके sources अगए are conventional में commercial और ? और फिर उसके अंदर उसके सोर्सिस क्या है चैलेंजी जिस क्या है और इसके में जाता मुझे जाद है मैंने तौनों को आपस में इंटरलिंग करवाया था कुछ इसके बाद है था है है प्राइमरी सेकंडरी और ऐसे ही फिर हमाई स्टेट ऑफ हैल्थ की क्या स्टेटस क्या था जो भी स्टेटस है इन सब को दोबारा से जब रिवीजन लेंगे तो और कंपे करते वह इसको और आसान करेंगे जिसी कि हम याद करने में हमें इजी हो तैंक् झाल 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 झाल